अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम अम्मार मुजाहिद है और आज के इस लेक्चर में हम exercise 4.4 के क्वेश्चन नंबर 85 को सॉल्व करेंगे। हम जानते हैं इन फंक्शंस में हम रैशनल फंक्शंस के graph स्केच करना सीख रहे हैं यूजिंग these 6 और 7 स्टेप्स। ठीक है, ये आपकी टेबल बुक में टेबल गिवन है पेज नंबर 207 पे। तो पहले भी वैसे मैं कई दफ़ा एक्सप्लेन कर चुका हूँ, एक मरतबा फिर देख लेते हैं क्विकली इनको। सबसे पहले तो हमें डोमेन फाइंड करनी है। ज़ाहिर सी बात है डोमेन पता होगी तो हम graph स्केच कर सकेंगे, अदरवाइज़ हमें नहीं पता किस इंटरवल में इसे स्केच करना है। ठीक है, उसके बाद इसकी सिमेट्रीज़ फाइंड की जा सकती हैं। सिमेट्रीज़ में हम दो तरह की सिमेट्रीज़ देखेंगे, क्योंकि हम जानते हैं graph, आई मीन अगर function इवन हो तो graph सिमेट्रिक होता है अबाउट वाई एक्सिस, अगर function ओड हो तो सिमेट्रिक होता है अबाउट ओरिजिन। तो ये भी हेल्पफुल हो सकता है। सिमिलरली सेकंड स्टेप में फर्स्ट और सेकंड डेरिवेटिव, क्योंकि फर्स्ट की मदद से हम क्रिटिकल पॉइंट्स मालूम करेंगे, देन फिर function का बिहेवियर और उसके इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग इंटरवल्स। और सेकंड डेरिवेटिव हमारी हेल्प करता है पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन फाइंड करने में, और इनकी मदद से फिर हम कॉन्केविटी मेजर करते हैं, कॉन्केविटी चेक करते हैं। सिक्स पे एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट एसिम्प्टोट फाइंड करेंगे, और लास्ट पे फिर हम इंटरसेप्ट्स मालूम करेंगे। इंटरसेप्ट्स का लफ्ज़ आपने ऑलरेडी सुना होगा, एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट। मतलब हम ये चेक करेंगे कि एक्स एक्सिस पर graph कहाँ से इंटरसेक्ट कर रहा है और वाई एक्सिस पे कहाँ से वो गुजर रहा है। ठीक है, इसे हम इंटरसेप्ट्स कहते हैं। और फिर लास्ट पे इन सब पॉइंट्स को ज्वाइन करके आप स्केच कर सकते हैं। तो हमारे पास रैशनल फंक्शंस हैं। क्वेश्चन नंबर 85 में given that y is equal to x square over x plus one, लें जी ये हमारे पास एक function गिवन है। तो सबसे पहले एज़ यूजुअल हमें इसकी डोमेन मेजर करनी है। डोमेन के लिए देखें, जब भी फ्रैक्शन आ जाए तो आपने डिनोमिनेटर को सिर्फ देखना है। वो नंबर्स जहाँ पर डिनोमिनेटर सिफर हो रहा है वो आप इनपुट नहीं कर सकते। तो इस केस में डिनोमिनेटर में पड़ा हुआ है जी एक्स प्लस वन, इसको आप लगाएंगे इक्वल टू ज़ीरो, यहाँ से x की वैल्यू हमारे आ जाएगी माइनस वन। लें जी, यानी माइनस वन एक ऐसा नंबर है जो आप अगर यहाँ पर पुट करते हैं तो डिनोमिनेटर ज़ीरो होता है। डिनोमिनेटर ज़ीरो हो जाए तो आपका वो function उस नंबर पर अनडिफाइन हो जाएगा, मतलब रियल नहीं रहेगा। तो that means domain में आप तमाम रियल नंबर्स ले सकते हैं बट माइनस वन नहीं ले सकते। ठीक है, इंटरवल फॉर्म में लिखना चाहते हैं तो वो आ जाएगा माइनस इन्फिनिटी से लेकर minus one open interval union and then minus one से लेकर पॉजिटिव इन्फिनिटी। लें जी, ये इंटरवल फॉर्म में लिखा जा सकता है। साथ में हमने दूसरा जो काम करना है वो इसकी सिमेट्री चेक करनी है। उसका तरीकाकार ये है, x को रिप्लेस करेंगे माइनस एक्स के साथ, तो ये आ जाएगा माइनस एक्स का whole square divided by minus x plus one. Square open करेंगे तो ये माइनस ख़त्म हो जाएगा, हम जानते हैं पावर इवन है तो x square over minus x plus one. अब ये देख रहे हैं ना तो ये इक्वल है एफ ऑफ एक्स के, यानी इवन भी नहीं है, और ना ही ये इक्वल है माइनस एफ ऑफ एक्स के, यानी माइनस आप इसे कॉमन भी नहीं ले सकते, ले सकते हैं लेकिन बाकी एफ ऑफ एक्स नहीं बचेगा। तो इसका मतलब है ये ओड भी नहीं है, यानी this is not symmetric about y axis और ओरिजिन, ठीक है। ओके, सेकंड नंबर पे हमें इसके डेरिवेटिव्स मालूम करने हैं, फर्स्ट और सेकंड, और ये मैं एक्सपेक्ट करता हूँ आप खुद कर सकते हैं, क्योंकि अगर मैं फाइंड करने लग गया तो बहुत सा टाइम हमारा इस पे ही लग जाएगा। सिंपल क्वोशेंट रूल अप्लाई किया जा सकता है। तो बहरहाल इसके जो डेरिवेटिव्स हैं मैंने ऑलरेडी कैलकुलेट कर रखे हैं, मैं आपको वैसे ही लिख देता हूँ। तो फर्स्ट डेरिवेटिव आएगा x square plus two x divided by x plus one whole square, ठीक है। इसी तरह अगर सेकंड डेरिवेटिव की बात करूँ तो वो आ जाएगा two divided by x plus one cube, that's it. ये इसका सेकंड डेरिवेटिव आ गया, ये सेकंड पॉइंट था। थर्ड पे अब हमें चाहिए इसके क्रिटिकल पॉइंट्स। क्रिटिकल पॉइंट्स कई दफ़ा बता चुका हूँ, वो नंबर्स होते हैं जहाँ पर फर्स्ट डेरिवेटिव ज़ीरो आ रहा हो या अनडिफाइन हो। ज़ीरो के लिए हम जानते हैं न्यूमरेटर जहाँ पर ज़ीरो होगा वहाँ पर आपका ये फ्रैक्शन ज़ीरो बन जाएगा। सिमिलरली अनडिफाइन के लिए जहाँ पर डिनोमिनेटर ज़ीरो होगा, यानी x प्लस वन का whole square equal to zero होगा, वहाँ पर ये डेरिवेटिव जो है ये अनडिफाइन हो जाएगा। ओके, तो इसको हम इन दोनों इक्वेशंस को हमने x के लिए सॉल्व करना है, वन बाय वन देख लेते हैं। यहाँ से x कॉमन लीजिए, बाकी बचा x प्लस टू। तो ये प्रोडक्ट ज़ीरो का मतलब होता है इधर x is equal to zero और x plus two equals to zero, ठीक है। यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी माइनस टू। ओके, तो ये दो हमारे क्रिटिकल पॉइंट्स हैं। इसी तरह इस इक्वेशन को अगर सॉल्व करेंगे तो आप दोनों तरफ स्क्वायर रूट अप्लाई करें, स्क्वायर ख़त्म हो जाएगा, x plus one equal to zero, और यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन। अब माइनस वन बेसिकली हमारी डोमेन का पार्ट नहीं है, इस वजह से हम इसको क्रिटिकल पॉइंट कंसिडर नहीं करेंगे। क्रिटिकल पॉइंट वही पॉइंट्स होते हैं जहाँ पर function डिफाइन भी हो, ठीक है। ज़ीरो एंड माइनस टू ये हमारे हैं क्रिटिकल पॉइंट्स। अब आप जानते हैं हमें चाहिए एक अदर रियल लाइन ताकि हम function को एनालाइज कर सकें। तो जो आपने ये पॉइंट्स फाइंड किए हैं सब आप इस पे प्लेस कर सकते हैं। सबसे पहले माइनस का टू, फिर आ जाएगा माइनस का वन। अगरचे ये क्रिटिकल पॉइंट नहीं है लेकिन हम इसकी मदद से इंटरवल बनाएंगे। मैं इसकी रीज़न पहले बता भी चुका हूँ, फिर बता देता हूँ, ठीक है। देखें, अगर आप इसको नहीं ना रखते माइनस वन को तो हमारे तीन इंटरवल्स बनेंगे।
उस इंटरवल में से जब आप एक पॉइंट पिक करना चाहेंगे तो वो माइनस वन पिक नहीं किया जा सकता। बेहतर ये है कि आप माइनस वन को इंटरवल में ले लें, ठीक है। अगरचे यहाँ से इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग वाली जो कंडीशन है वो चेंज तो नहीं होगी, लेकिन फिर भी इट्स बेटर कि आप इसको पिक कर लिया करें, ठीक है। हमारे तीन चार इंटरवल्स आ गए हैं, माइनस टू से छोटे नंबर्स, माइनस टू से माइनस वन तक, माइनस वन से ज़ीरो तक और ज़ीरो से ऑनवर्ड। अब आपको पता है हमने क्या काम करना है, चारों इंटरवल में से एक एक नंबर ले लें। मसलन मैं यहाँ से माइनस थ्री ले रहा हूँ, माइनस टू माइनस वन के दरमियान से आप पिक कर सकते हैं माइनस थ्री ओवर टू, यहाँ से लिया जा सकता है माइनस वन बाई टू, ज़ीरो से बड़ा आप कोई नंबर वन ले लें। इन चारों नंबर्स को आपने वन बाय वन इस फर्स्ट डेरिवेटिव में पुट करना है और देखना है आपका साइन पॉजिटिव आ रहा है या नेगेटिव। देखें, एक तो सिंपल इसमें ये बात है कि नीचे से चूँकि ये एक्स प्लस वन का स्केयर है तो नीचे वाला आंसर हमेशा पॉजिटिव आएगा, ठीक है। डिपेंड करता है ऊपर वाले पे। ये है x square plus two x, और ये आपने मेरे ख्याल में कोई मुश्किल काम नहीं है, ये वैल्यूज़ पुट करते रहें, कैलकुलेटर का काम है, आप ये इजीली कर सकते हैं, ठीक हो गया। तो लें जी, जब आप पुट करेंगे तो मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूँ इनके आंसर्स क्या बनेंगे। माइनस टू से छोटे नंबर्स के लिए आपका डेरिवेटिव जो है वो पॉजिटिव आंसर करेगा, ठीक है। माइनस टू से माइनस वन तक डेरिवेटिव करेगा नेगेटिव आंसर, यहाँ पर भी नेगेटिव करेगा, माइनस वन से ज़ीरो तक भी। और ज़ीरो के ऑनवर्ड जब आप जाएंगे ना, वन पुट करेंगे या कोई भी ज़ीरो से बड़ा नंबर, तो डेरिवेटिव हमारा पॉजिटिव आ जाएगा। अब पॉजिटिव डेरिवेटिव का मतलब है हम जानते हैं इस इंटरवल में graph इंक्रीज़ करेगा, नेगेटिव डेरिवेटिव मतलब इस इंटरवल में graph डिक्रीज़, अगेन डिक्रीज़, और लास्ट पे फिर पॉजिटिव डेरिवेटिव है मतलब फिर से ये इंक्रीज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो लीजिए इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग नेक्स्ट चेक हो गई है। अब नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट नंबर फोर है, हमने इसमें लोकल एक्सट्रीम वैल्यूज़ फाइंड करनी है। आप चाहें तो फर्स्ट डेरिवेटिव यूज़ करें, सेकंड भी यूज़ कर सकते हैं। फर्स्ट डेरिवेटिव के लिए हमारा प्लेटफॉर्म सेट है, आई मीन आपने ऑलरेडी इंटरवल्स बना लिए हैं, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग इंटरवल्स भी चेक कर लिए हैं, तो फर्स्ट डेरिवेटिव अप्लाई करना कोई मुश्किल काम नहीं है। देखें हमारे पास दो कैंडिडेट हैं, एक माइनस टू है और दूसरा ज़ीरो है। आपने यूँ करना है, इनके अतराफ़ में इनके दोनों तरफ डेरिवेटिव का साइन देख लें। अगर तो पहले पॉजिटिव है बाद में नेगेटिव है तो इस नंबर पर मैक्सिमम वैल्यू आएगी। इसकी मैंने डेमोन्स्ट्रेशन graph वगैरह ऑलरेडी कई मरतबा बता चुका हूँ। अगर पहले डेरिवेटिव नेगेटिव है बाद में पॉजिटिव है तो फिर मिनिमम होगी। देखें माइनस टू से पीछे डेरिवेटिव क्या है, पॉजिटिव है, बाद में क्या है, नेगेटिव है, तो इसका मतलब है माइनस टू पे लोकल मैक्स वैल्यू आ रही है।
Function attains, proper line आप लिख सकते हैं, function attains its local maximum at x is equal to minus two. इसी तरह देखें माइनस वन पे चेक करने की ज़रूरत भी नहीं है, वैसे भी दोनों तरफ सेम डेरिवेटिव बन रहा है, तो इसका मतलब है ये लोकल एक्सट्रीम वैल्यू नहीं बन रही। अलबत्ता ज़ीरो को अगर देखें तो उससे पीछे डेरिवेटिव नेगेटिव है, बाद में पॉजिटिव है, तो क्या बनेगा फिर, लोकल मिनिमम आ जाएगी, क्योंकि नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जा रहा है। तो आप लिख सकते हैं function attains its local minimum value at x is equal to zero. अब इन नंबर्स पर ना आप अभी ही अगर function की वैल्यू भी फाइंड कर लें तो वो मेरे ख्याल में ज़्यादा आसान होगा। मसलन इस function में वो दोनों नंबर्स पुट करें, मैं आपको बहरहाल डायरेक्टली बता देता हूँ। जब आप माइनस टू पुट करेंगे ना तो y का आंसर देखें, चलें कर लेते हैं, minus two square over minus two plus one, तो ये बनेगा four, four over minus one, answer आ जाएगा माइनस का फोर। माइनस टू पे वाई वैल्यू आ रही है माइनस फोर। अलबत्ता जब आप ज़ीरो लगाएंगे तो ज़ीरो के केस में बनेगा zero square over zero plus one, क्योंकि न्यूमरेटर ज़ीरो है तो सारा कुछ ज़ीरो हो जाएगा, तो ज़ीरो पे ज़ीरो वैल्यू आ रही है। ठीक है, ये मैक्सिमम वैल्यू है लोकल और ये लोकल मिनिमम वैल्यू है, right. Okay, next point of inflection. Point of inflection वो पॉइंट्स जहाँ से कॉन्केविटी चेंज होती है। मेजर कैसे करते हैं? डबल डेरिवेटिव ज़ीरो या अनडिफाइन। आप देखें डबल डेरिवेटिव में इंटरेस्टिंगली न्यूमरेटर में टू है, numerator can never be zero, two is a constant, ये कभी भी चेंज नहीं होगा। इसका मतलब है डबल डेरिवेटिव आपका ज़ीरो नहीं हो सकता, can not be equal to zero for any choice for x. आप एक्स की कोई भी वैल्यू लें, इसमें पुट करें, ज़ीरो नहीं हो सकता। हाँ, अलबत्ता अनडिफाइन हो सकता है, कहाँ पर? When this denominator is zero. तो डिनोमिनेटर में we have x plus one power three, इसको ज़ीरो रखें, दोनों तरफ पावर वन ओवर थ्री अप्लाई करें, we are left with x plus one equal to zero, और यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन। अब ऑलमोस्ट पिछले कई एक लेक्चर से मैं आपको हर लेक्चर में बता रहा हूँ, इस केस में जब आपके पास डेरिवेटिव डबल तो अनडिफाइन हो रहा है, बट प्रॉब्लम ये है कि इस नंबर पर function डिफाइन नहीं है। ये देखें ज़रा, function के डोमेन में माइनस वन नहीं आ रहा, तो इस वजह से हम इसको पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन नहीं कह सकते। ठीक है, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन वो पॉइंट होता है जहाँ से कॉन्केविटी चेंज हो और आपका graph उस पॉइंट से पास कर रहा हो। अलबत्ता क्योंकि डबल डेरिवेटिव अनडिफाइन है तो यहाँ से कॉन्केविटी चेंज हो सकती है। ठीक है, तो इसलिए हम इंटरवल बनाएंगे और कॉन्केविटी भी चेक करेंगे, लेकिन आप लिख सकते हैं no point of inflection. Clear हो गया।
रीज़न मैं आपको बता चुका हूँ। तो लें जी, हमारा पॉइंट है माइनस वन। अब आपने सेम काम रिपीट करना है जो क्रिटिकल पॉइंट के बाद आपने किया था, और इस मरतबा सेकंड डेरिवेटिव के साथ करना है। माइनस वन से पीछे से एक नंबर ले लें, माइनस टू फॉर एग्जांपल, इसके बाद में आप ज़ीरो ले सकते हैं। इन नंबर्स को पुट करें ज़रा अपने डबल डेरिवेटिव में। ज़ीरो पुट करेंगे ना तो आंसर पॉजिटिव आएगा, जब आप माइनस टू पुट करेंगे तो आंसर नीचे से नेगेटिव बनेगा और ओवरऑल भी नेगेटिव हो जाएगा। ठीक है, तो double derivative would be negative for every number less than minus one and it is positive for all numbers greater than minus one. अब हम जानते हैं इसका मतलब क्या है, double derivative less than zero का नेगेटिव का कनकेव डाउन होगा, और ग्रेटर देन का मतलब है this would be concave up. Alright, तो दैट्स इट फॉर कनकेविटी। अब हम इसके एसिम्प्टोट्स, मेन काम जो इसका है वो अब हम करने वाले हैं। ठीक है, और एसिम्प्टोट्स में पहले भी बता चुका हूँ तीन तरह के एसिम्प्टोट्स होते हैं। One of them is horizontal, oblique and last one are vertical of course. ठीक है, तो हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट के लिए आपने इस function की लिमिट वैल्यूएट करनी है एट इन्फिनिटी और उसको सोल्व कर लेना है। मैं चलें बता देता हूँ आपको, आप लिख सकते हैं यहाँ पर for horizontal asymptotes limit x approaches plus minus infinity. Again मैं बता रहा हूँ ये दो अलहदा अलहदा लिमिट्स हैं, मैं आपके वक्त बचाने की खातिर एक साथ कर रहा हूँ। तो जब आप खैर इसको वैल्यूएट करेंगे कोई मुश्किल काम नहीं है। रैशनल function की लिमिट इन्फिनिटी पर वैल्यूएट करने का तरीकाकार क्या है, आपने दोबारा इस बात को ज़रा गौर से सुनिएगा। डिनोमिनेटर में जो पॉलिनोमियल पड़ा है ना, उसकी जो हाईएस्ट डिग्री आ रही है, मसलन इसमें वन है, तो आपने इस टर्म से ऊपर नीचे डिवाइड करना है, उसके बाद इन्फिनिटी लगा लें तो इसका आंसर इन्फिनिटी आएगा। That means no horizontal asymptotes. अगर कोई आंसर फाइनाइट नंबर आता तो वो हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट बनता। In this case no horizontal asymptote. Okay, and for for vertical asymptotes, इसके लिए हम क्या किया करते हैं, हम वो नंबर देखते हैं जहाँ पर डिनोमिनेटर सिफर हो रहा है, and that is minus one. Minus one पर आपने लेफ्ट और राइट लिमिट्स एवेल्यूएट करनी है। ठीक है, वर्टिकल एसिम्प्टोट के लिए हमेशा आपने अपनी डोमेन में से जो नंबर निकाले हुए हैं ना, या आप यूँ कहें जहाँ पर डिनोमिनेटर ज़ीरो हो रहा था वहाँ पर आपने लिमिट्स फाइंड करनी है, बोथ लेफ्ट एंड राइट। तो function हमारा है x square over x plus one.
इसी तरह चलें, अगर मैं इसी को ही नीचे दोबारा लिख दूं but with the left limit, तो हम इसको देख सकते हैं। ये पॉजिटिव और नेगेटिव साइन बस इंडिकेट करते हैं लेफ़्ट और राइट लिमिट्स को। अच्छा, अब देखें फिर वही बात आ गई है, लास्ट लेक्चर में भी बताया था, उससे पहले भी बताया था। ये लिमिट ज़रा ट्राई करें एक बार वीडियो पॉज करके ना खुद करने की। इसका आंसर इन्फिनिटी ही आएगा, मैं लिख देता हूँ, बल्कि दोनों का आंसर इन्फिनिटी आएगा, बट पॉजिटिव और नेगेटिव का फ़र्क है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वीडियो आप पॉज करके ख़ुद से ट्राई करने की ज़रा कोशिश करें। बहरहाल मुश्किल काम नहीं है। नीचे वैसे सीधा सीधा ज़ीरो बनेगा, ऊपर वन बनेगा, one over zero is undefined, but हम माइनस वन को अप्रोच कर रहे हैं from the right side of minus one. मसलन for instance this is minus one, आप इसको राइट से अप्रोच कर रहे हैं, राइट पे नंबर होंगे ज़ीरो होगा, वन होगा, सारी बात और भी बहुत नंबर हैं। जब आप ज़ीरो को इधर लगाएं, ज़ीरो प्लस वन इज़ वन, ऊपर भी आपके पास पॉजिटिव है, नीचे भी पॉजिटिव, दैट मीन्स आंसर इसका पॉजिटिव में आएगा और इन्फिनिटी, इन्फिनिटी मतलब बहुत बड़ा नंबर, आप अभी के लिए इसको ये कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। तो जब आप माइनस वन को राइट से अप्रोच करेंगे तो इसका आंसर हमारे पास बनेगा पॉजिटिव इन्फिनिटी। बट अगर आप इसको लेफ़्ट से करते हैं तो लेफ़्ट पे नंबर होंगे माइनस टू होगा, माइनस थ्री होगा, पॉइंट्स में भी होंगे। तो जब वो नंबर लगाएंगे तो नीचे मसलन माइनस टू प्लस वन, नीचे आंसर क्या बनेगा, माइनस का वन, ऊपर पॉजिटिव बनेगा, तो ये आंसर बनेगा माइनस इन्फिनिटी, ठीक है। ये बस थोड़ा सा सोचने वाला काम था, प्लस इन्फिनिटी कब आएगा, माइनस कब आएगा, ठीक है। और ये बहुत हेल्पफुल है, अगर आप अपोजिट करते हैं ना तो आपका graph टोटली चेंज हो जाएगा, शायद आप बना भी ना पाएँ मे बी, ठीक है। तो बहरहाल जी ये हमारे एसिम्प्टोट्स भी आ गए हैं। लास्ट पे आप इसके वो फाइंड कर सकते हैं, क्या कहते हैं, इंटरसेप्ट्स, उसमें से एक हम फाइंड कर चुके हैं। मसलन कौन सा था भला वो, शायद नीचे था, यस ये वाला, when x is zero, when x is zero y की वैल्यू भी ज़ीरो है, मतलब ये ओरिजिन से इसका graph पास करेगा। अच्छा, जब y ज़ीरो है तब हम देखें ज़रा x की क्या वैल्यू है, वो आप देख सकते हैं। तो आप मेंशन कीजिए यहाँ पर ये सेवन्थ पॉइंट है, we are going to find its intercepts. In fact ये आप फाइंड कर रहे हैं इसके एक्स इंटरसेप्ट्स, ये भी लिखिए साथ में। एक्स इंटरसेप्ट के लिए एक्स एक्सिस पे हम देखना चाह रहे हैं, एक्स एक्सिस पे वाई इक्वल होता है सिफर के, ठीक है। तो आप ओरिजिनल गिवन function में वाई की जगह पे ज़ीरो लगाइए, तो जब आप y की जगह पर लगाएंगे ज़ीरो तो ये ज़ीरो आ जाएगा, x प्लस वन उधर जाकर सिफर हो जाएगा। चलें कर लेते हैं, कर लेते हैं। वैसे बाय द वे हमें ये करने की ज़रूरत इसलिए नहीं थी क्योंकि जब उसने कह दिया ना कि x ज़ीरो पे y भी ज़ीरो है तो मतलब y ज़ीरो पे x ज़ीरो होगा, सीधी सी बात है। वैसे क्या ख्याल है? ये देखें ज़रा, जब आप लगाएंगे ना ज़ीरो y की जगह इक्वल टू आ जाएगा x square over x plus one, x plus one zero हो नहीं सकता, क्या हो सकता है? आई मीन उधर जाके सिफर हो जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा x square equal to zero and this implies x is equal to zero, यानी ये ओरिजिन से पास कर रहा है, ठीक है। तो लें जी, अब बारी आती है graph स्केच करने की। सबसे पहले हम प्लॉट करेंगे माइनस वन, ये है इसका वर्टिकल एसिम्प्टोट। तो हम एक वर्टिकल एक अदद लाइन लगा लेंगे यहाँ पर। एक मिनट ज़रा यार, ये क्या हो रहा है, एक मिनट, इसको चलें हम स्टार्ट इधर से कर लेते हैं। ऑलराइट, लें जी, अब ठीक आई है। तो ये इसके वर्टिकल एसिम्प्टोट बन रहे हैं। दूसरे नंबर पे बात जो नोट करने वाली है वो ज़ीरो पे ये क्रॉस कर रहा है, ठीक है, उसके साथ साथ और कहीं पे इंटरसेप्ट नहीं है। माइनस वन को हमने देखा था राइट से अप्रोच करते थे तो graph ऊपर की जानिब जा रहा है, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ हम भूल गए हैं इसमें और वो बहुत इंपॉर्टेंट थी, and that is its oblique asymptote, और वो भी एग्जिस्ट करेंगे, पहले भी बता चुका हूँ। तब एग्जिस्ट करते हैं जब आपके पास क्या हो, डिनोमिनेटर में degree exactly one less than हो न्यूमिनेटर की डिग्री से। जैसे इधर ऊपर टू है नीचे वन है, तो इस केस में बिल्कुल इसके ओब्लिक एसिम्प्टोट भी एग्जिस्ट करेंगे। मुझे शायद पहले ही करना चाहिए था इसको, सॉरी आई फॉरगॉट। उसका तरीकाकार कोई मुश्किल नहीं है। आ, उसका तरीकाकार ये है कि आपने जस्ट डिवाइड करना है अपने न्यूमिनेटर को डिनोमिनेटर से। तो डिनोमिनेटर हमारे पास है x प्लस वन, बल्कि आप पहले ऊपर लिख लीजिए, और oblique asymptote, oblique asymptote, ठीक है। तो लीजिए जी, हमें अपने न्यूमिनेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड करना है और जो आपका क्वोशेंट होगा that would be your oblique asymptote, ठीक है। तो लें जी, हाँ जी, अब x प्लस वन को किससे मल्टीप्लाई करें तो ये x के आएगा, क्या ख्याल है? आ, x के साथ अगर हम मल्टीप्लाई करवाते हैं तो that would be, बिल्कुल, तो ये आ जाएगा x square plus x, Signs of course minus करना है ना, साइन चेंज कर देंगे तो नीचे आ जाएगा माइनस एक्स। अब अगर इसको मैं माइनस वन से मल्टीप्लाई करवाऊँ तो ये बनेगा minus x minus one. Sign again change करेंगे तो ये बन जाएगा cancel out, plus one is the remainder. तो this is the oblique asymptote, y is equal to x minus one. This is the, this line is basically oblique asymptote. X minus one को भी हम स्केच करेंगे, बिल्कुल करेंगे। इसको भी मैं ग्रीन कलर में कर देता हूँ। देखें x माइनस वन ना एक स्ट्रेट लाइन का graph है, ज़ाहिर बात है एसिम्प्टोट होते भी स्ट्रेट लाइन ही है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मैं बल्कि आपको ना दो पॉइंट्स बता देता हूँ। स्ट्रेट लाइन को स्केच करने के लिए हमें दो पॉइंट्स की ज़रूरत पड़ती है। आप अगर इसमें x को ज़ीरो रखते हैं तो y क्या आएगा, ज़ीरो रखें y क्या आएगा, माइनस वन आ जाएगा, सिंपल सा बात। Y को ज़ीरो रखें तो x minus one equal to zero हो जाएगा। This implies x is equal to क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। लेकिन जी दो पेयर हमें मिल गए हैं, ज़ीरो कॉमा माइनस वन और वन कॉमा ज़ीरो, ठीक है। इनको हमने मिला देना आपस में। This is one comma zero and this is zero comma minus one. लें जी इन दोनों को आप ज़रा मिलाइए तो ये जो आपकी स्ट्रेट लाइन बन रही है, this is basically oblique asymptote. Oblique वो वाले जो ना वर्टिकल हो ना हॉरिजॉन्टल हो, ठीक है। इसको स्लांट लाइन भी कहते हैं, स्लांटेड लाइन भी कह लिया जाता है, ठीक है। ओके, तो अब graph मेरे ख्याल में बिल्कुल पीछे बचा ही कुछ नहीं है। माइनस वन की राइट से अप्रोच करेंगे ऊपर की जानिब जाएगा कुछ इस तरह से, और ये डिक्रीज़ भी कर रहा है, ओरिजिन से पास करेगा, और इस तरफ हमारे पास ये स्लांटेड लाइन एसिम्प्टोट्स आ गए, ठीक है। और दूसरा हिस्सा जो होगा ना, वो आप अगर इसकी वैल्यू को ऑब्ज़र्व करना चाहते हैं, माइनस टू पे हमने ऑलरेडी फाइंड कर रखी है, x is equal to minus two, y equal है माइनस फोर के। तो फॉर इंस्टेंस अगर x माइनस टू ये है, y माइनस फोर कुछ यहाँ पर है, तो ये नंबर था हमारे पास लोकल मैक्सिमम। इससे पीछे graph क्या कर रहा है, इंक्रीज़ कर रहा है, और ये ओब्लिक एसिम्प्टोट। इसके बाद क्या कर रहा है, डिक्रीज़ कर रहा है, और ये इसके वर्टिकल एसिम्प्टोट। यानी जब आप सब चीज़ों को एक साथ देखेंगे ना तो ये कुछ इस तरह से इसका graph बनेगा, ठीक है। ये पॉइंट जो है माइनस टू कोमा फोर, ये एक्स एक्सिस है ना बेसिकली, और ये वाई एक्सिस है। तो ये पॉइंट है local maximum, zero zero is the local minimum point and that's it, ठीक है। आसान था, इतना मुश्किल नहीं था। तो मेरे ख्याल में काफ़ी है आज के लेक्चर के लिए। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। इस लेक्चर में अगर कोई क्वेश्चन क्यूरी हो, एनी काइंड ऑफ क्वेश्चन, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Otherwise thank you very much.